जूठे रास्तवाद के गहरे रंग में गुलकर अपनी वास्त्विक्ता से भटक रहे देश को भारतेता की राह पर वापस मोडते राहूं संग भाजपा के शातिर शर्यंत्र के बीच बहुसंख्यवाद की राजनीती को बंदुत्व और भाईचारे की राह पर वापस मोडते राहूं वाट्सप यूनिवसिटी पर बाटे जा रहे फरजी ग्यान के पीछे की सच्चाई को निडर्ता के साथ देश को बतलाते राहूं नीजी करण की गहरी साजिश के खिला पुन्जिवाद की परते उधेरते राहूं आज राहूल की बात हो और क्यूं हो रही है इस वीडियो में बताएं क्या राहूल गांदी होना आसान है बिल्कुल ने कैसे कोई नेता विपक्ष में होकर भी बेलगाम पुन्जिवाद पर सरकार को चेतावनी देता है भरे सदन में पुन्जी पतियों को नसीहत देता है फरजी राष्टवाद के दौर में कैसे कोई नेता पूरी दिल्लेरी के साथ भारत को यूनियन ओफ स्टेट बताता है राज्यों की बात करता है वहां की विभिंद संस्कृतियों और भाषाओं को बचाने की बात करता है फिलाल राहुल भारत जोडो यात्रा पर तमिलाडू, केरल, करनाट का आंध्रप्रदेश, तेलंगाना, महराष्ट के रास्ते या यात्रा मर्द्रप्रदेश से गुजर रही है राहुल गांधी ने इस यात्रा के माध्यम से धार्मिक कट्रवाद की गुलाबी कालीन के उपर से धनपशुव के दस्तरखान को खीच कर फैक दिया देश के आदिवासी समाज को जल, जंगल, जमीन की लड़ाई के लिए प्रेडित करके राहुल ने इस देश के मूल निवासियों को उनकी पुरानी पहँचान लोटा दिये बीती दिनों राहुल ने गुजरात में आदिवासियों की एक सभा को सम्बोधित किया और कहा वे आपको बनवासी कहते हैं वे यह नहीं कहते हैं कि आप भारत के पहले वह असली मालिक हैं बलकि यह कहते हैं कि आप जंगल में रहते हैं आप जंगली हैं, इसका मतलब है कि वे नहीं चाहते कि आप शहरों में रहें, वे नहीं चाहते कि आपके बच्चे इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, विमान उडाना सीखें, अंग्रेजी बोले, वे चाहते हैं कि आप जंगल में रहें, लेकिन वहीं तक नहीं रुखते वे उसके बाद वे आपसे जंगल छीनने लगता है अगर ऐसा ऐसा ही चलता रहा तो अगले पात से दस साल के भीतर नजाने कितने जंगल उजड जाएंगे कितने जंगल दो-तीन उद्योग पतियों के हाथों में चले जाएंगे और आपके पास रहने के लिए कोई जगर नहीं होगी सिक्षा, स्वास्त और नौकरी भी नहीं होगी मैं आपको बता रहा हूँ कि देश आपसे छीन लिया गया है राहुल आदिवासी समाज को लेकर क्या कहते हैं और क्या राय रखते हैं आप इस वीडियो में देखें इसके आगे फिर मैं बताता है जब मैं छोटा था मेरी दादी ने मुझे एक फोटो की किताब दी थी और उस पुस्तक का नाम था तेंदू एक आदिवासी बच्चा और वो किताब मुझे सबसे अच्छी लगती थी किताब में वो आदिवासी बच्चे के बारे में बोलती पुल लिखा हुआ था और वो किताब समझाती थी कि आदिवासी बच्चा जंगल के साथ उसका क्या रिश्टा था और हर दो-तीन दिन मैं अपनी दादी को पकड़ लेता था और वो किताब उनसे पढ़वाता था उसमें बहुत सुन्दर फोटो थी चित्र बने हुए थे और लड़के के पास तीर कमान था वो मचली को मारता था तो मैं बच्चा था मुझे बहुत अच्छा लगता था यह आपने मुझे क्यूं दी और दादी ने जवाब दिया क्योंकि यही हिंदुस्तान के असली मालिक है और अगर अगर तुम्हें मुझे बोला अगर तुम्हें हिंदुस्तान समझना है तो सबसे पहले तुम्हें आदिवासियों को समझना होगा, उनकी जिंदगी को समझना होगा, जंगल को समझना होगा, जल को समझना होगा और उनकी संस्कृति के समझे बिना, रीती रिवाज समझे बिना, तुम हिंदुस्तान को समझ नहीं सकते हो मैं चोटा सा बच्चा था तो मैं ये बात भूल गया था कुछ साल पहले मैं उनके घर गया था उनकी म्यूजियम में मैंने वो किताब दिख गई मुझे और मैं हिंदुस्तान के हर नागरिक से ये कहना चाहता हूँ अगर आप हिंदुस्तान को सच मुझ में समझना चाहते हो आपको हमारे आदिवासी भाई और आदिवासी बहन जो है उनका इतिहास उनका जीने का तरीका उनका जंगल से रिष्टा इंवाइरमेंट से रिष्टा समझना होगा क्योंकि आप आपने ही इस धर्ती पे पहले पैर रखा था राहुल ने आदिवासीयों को कहा आप देश के पहले मालिक हैं लेकिन देश आप से छीन लिया गया है राहुल इस पूरी यात्रा में आदिवासी भाई बहनों के साथ कदम से कदम मिला कर चल रहे हैं भगवान बिर्सा मुंडा और टाट्या मामा को आदर्श मान कर आदिवासीयों की अस्मिता, स्वायत्ता और संस्कृती के लिए लड़ रहे हैं क्या आपने बीते दो, तीन, चार, पांस दशक में ऐसे किसी नेता को देखा जो खुल कर आदिवासीयों की बात कर रहा हो, नहीं, नहीं देखा होगा और आप देख भी नहीं पाएंगे आप देखिए कि तेवारों में राहुल आदिवासीयों का हिस्सा बन रहे हैं जमस्तली जा रहे हैं, गौरवशाली इतिहास को पुन जागरित कर रहे हैं समूचे विश्व को आदिवासी समाज के खुबसुद परिवेश का संदेश पहुचा रहे हैं यह राहुल की पॉलिटिक्स नहीं, विजन है, सुनहरे समाजबात का ब्लूप्रिंट है राजनीती घालमेल से सत्ता की रोटी सेकने वालों पर सीधा वार है राहुल दुनिया के राजनीतिक एतिहास के अकेले ऐसे सक्ष हैं जिनकी खीची लकीर मिटाने के लिए उनके दावन पर दाग पहुचाने के लिए हजारो करूर रुपे सत्ता खर्च कर रही है लेकिन फिर भी वो काम्याब नहीं है सब फेल हो चुका अज राहुल दुनिया के अकेले ऐसे सक्ष हैं जिनने भारत को जोडने के लिए इतिनी विशाल पज्यात्रा की शुरुवात की है जोकि इतिहास में दर्ज हो चुकी है नोडबंदी से लेकर आज तक उनकी हर भविश्यवाणी सही साबित हुए करोना से लेकर अर्थवरस्ता तक सरकार उनके सुझाओं को किसी ना किसी तरीके से मानने को मजबूर रही है भले पहले उन लोगों ने मानने से इनकार किया हुए लेकिन बाद में वहीं आना पड़ता है राहुल ने बेरोजगारी, महंगाई और चौपट अर्थवरस्ता में सुधार के लिए बिगुल फूंक दिया भारतिय राजनीती का यह सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट है यह यात्रा भारत को स्वालंबी, मजबूत और नेडर बना रही है लड़ना सिखा रही है, लड़के कैसे जीतना है, वो बता रही है, वो सिखा रही है और ऐसे ही यह भारत जोड़ो यात्रा चलती रहेगी, और भारत का बच्चा बच्चा इससे जुड़कर अपने भर्ष को बहतर की उमीदी से देख रहा है और देखते हुए, वो कल एक ऐसा आएगा, जब अपने भर्ष को सुधरता हुआ देखेगा भारत जोड़ो यात्रा के लिए रहुल गांधी का धन्यवाद करें बहुत बरश्चुक्र